आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Types of breeding in fisheries. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे about types of breeding in fisheries. ठीक है, सबसे पहले तो सबसे पहली चीज़ जो हम यहाँ पे पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे नेचुरल BREEDING। ठीक है, तो नेचुरल BREEDING क्या होगी, उसको हम कहते हैं bund BREEDING। Bund BREEDING is uh, the natural bunds are special type of ponds where natural water resource conditions are managed for breeding or culturing the fishes. ठीक है, तो we are making a pond, हम एक पॉन्ड ऐसे बनाते हैं जिसमें हम नेचुरल रखते हैं सब कुछ, जैसे नेचुरल कंडीशंस और नेचुरल वाटर, और यहाँ पे हम कराते हैं BREEDING। इस पॉन्ड को हम कहते हैं बंड। ठीक है, उसके बाद ये होते हैं in large low lying areas, large low lying areas में। ठीक है, तो लार्ज लो लाइंग एरियाज में प्रेजेंट होंगे जहाँ पे बहुत सारा कलेक्ट हो जाएगा रेन वाटर। तो इसका चीफ सोर्स होता है रेन वाटर। उसके बाद यहाँ पे एक आउटलेट होता है to exit the excess of rain water. ठीक है, तो इसके अंदर जो BREEDING हम करवाएँगे that is natural BREEDING। Second type की जो BREEDING है विच इज इंड्यूस्ड BREEDING। ठीक है, इंड्यूस्ड BREEDING में क्या होगा कि आर्टिफिशियल मेथड करवाएँगे for fertilization of ova from females. तो आर्टिफिशियली ओवा जनरेट करवाएँगे फ्रॉम फीमेल्स। ठीक है, और उसके बाद जो स्पर्म्स होंगे वो कलेक्ट करेंगे, आर्टिफिशियली स्पर्म्स जनरेट करेंगे फ्रॉम मेल्स, और उसके बाद जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होगा वो भी होगा आर्टिफिशियल। ठीक है, और उसके बाद जो फिशेस हैं, जो हमारे यंग फिशेस होंगे, उन्हें हम ब्रीड करेंगे, अ, इन सम आर्टिफिशियल पॉन्ड। ठीक है, तो हम जो इसमें हॉर्मोन्स उन्हें देते हैं गोनाडोट्रोपिन, वो देते हैं एफएसएच और एलएच। ठीक है, जो कि पिट्यूट, अ, पिट्यूटरी ग्लैंड से आते हैं। ठीक है, और उसके बाद हम कराते हैं इनकी स्पॉनिंग। ओके, ठीक है, तो इन इंडिया ये सबसे पहले किया गया था इन 1938, 1938 में किया गया था इंडिया में। ठीक है, और ये किया था कौन सी, अ, फिशेस के ऊपर, क्रिहिनस मृगाला मृगाला, ठीक है। तो ये फ़िश का नाम है जिसके ऊपर सबसे पहले स्पॉनिंग की गई थी और इसके ऊपर इंजेक्ट इंजेक्ट किया गया था मैमेलियन पिट्यूटरी हार्मोन, ठीक है। तो ये हो गई इंड्यूस्ड BREEDING. जो थर्ड टाइप की BREEDING है हमारे पास वो है composite fish farming. Composite fish farming, ठीक है। तो कंपोजिट फ़िश फ़ार्मिंग में क्या होगा, हम सिलेक्ट करेंगे फ्यू स्पीशीज़ जिनको हम करते हैं स्टॉक, ठीक है, और उसके बाद प्रॉपर उन्हें दिया जाएगा फूड, उसके बाद उन्हें प्रॉपर एक पोर्शन मिलेगा जिसकी वजह से जो टोटल प्रोडक्शन है फ़िश का वो हो जाएगा इंक्रीज़, ठीक है। और ये होती है मिक्स्ड फार्मिंग। तो हम करेंगे different species select, species are selected, ठीक है, और डिफरेंट स्पीशीज़ सिलेक्ट करके हम उन्हें देंगे एक आर्टिफिशियल पॉन्ड, ठीक है, जहाँ पे उन्हें कंडीशंस उन्हीं कंडीशंस में रखेंगे जिनमें वो जनरली रहती हैं, ठीक है, और जो इसकी वजह से जो टोटल प्रोडक्शन है, ठीक है, वो हो जाएगा इंक्रीज़। तो इससे होगा क्या, अब इससे ये होगा कि हमें एक साथ कई तरह की फिशेज मिल जाएंगी, तो इसीलिए हम इसे कहते हैं मिक्स्ड फार्मिंग या फिर कंपोजिट फार्मिंग। उसके बाद यहाँ पे सब एडवांटेज भी मिलेंगे, जैसे पूरा एरिया जो होगा हमारा पॉन्ड का वो हो जाएगा यूटिलाइज और कंपटीशन होगा नहीं, क्योंकि वो डिफरेंट स्पीशीज़ हैं तो वो कंपटीशन करेंगी नहीं। तो आ, हम इसमें एग्जांपल्स में लिख सकते हैं, जैसे हमारी होती है कैटला, कैटला को आ, रोहू और मिर्गाला के साथ रियर करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये सब सरफेस फीडर्स हैं, कॉलम फीडर्स हैं और बॉटम फीडर्स हैं। तो जो ये है हमारी catla which is surface feeders, ये है हमारी कॉलम फीडर, और उसके बाद जो मिर्गाला है हमारी बॉटम फीडर है। तो खाने के लिए इनमें कभी लड़ाई नहीं होने वाली है, तो यहाँ पे कोई भी कंपटीशन नहीं होगा, because जो खाना है अगर सरफेस में प्रेजेंट होगा तो उसे कैटला खाएगी, रोहू वह कॉलम्स में प्रेजेंट होगा वर्टिकली इन the middle तो उसे रोहू खाएगी, और मिर्गाला जो बॉटम में सेटल होता है उसे खाएगी, ठीक है। तो इन सब का कंपोजिट फार्मिंग अगर हम करेंगे तो हमें तीन डिफरेंट स्पीशीज़ मिलेंगी जिसमें कंपटीशन भी नहीं होगा। तो ये फ़ायदा होता है कंपोजिट फार्मिंग का। तो ये तो हो गई TYPES OF BREEDING। अब ये देख लेते हैं हम कि हमें कौन सी इंपॉर्टेंट एडिबल फिशेज मिलती हैं इंडिया में। इंपॉर्टेंट एडिबल फिशेस। ठीक है, इंडिया की बात करें पहले तो हमें इंडिया में मिलती है रोहू, जिसका नाम है लेबियो रोहिता। ठीक है, फिर उसके बाद यहाँ पे हमें मिलती है कालबासु, लेबियो कालबासु। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे मिलती है कतला, इसका नाम है कतला। कत, उसके बाद मृगाला। ठीक है, तो मृगाला में सिहरस मृगाला। अब जो हमें मिलती है मराइन फिशेज, ये तो हो गई हमारी सारी फ्रेश वाटर। ठीक है, अब हो गई मराइन। अगर हम देखें तो मराइन फिशेस कौन सी मिलती हैं हमें यहाँ पे? मराइन फिशेस में सबसे पहले मिलेगी हिल्सा। ठीक है, तो हिल्सा, हिल्सा, उसके बाद प्रॉम्फेट, प्रॉम्फ्रेट। ठीक है, प्रॉम्फ्रेट का नाम है स्टॉर्म, स्ट्रोमेटियस, स्ट्रोमेटियस। ठीक है, उसके साथ में यहाँ पे हमें मिलेगी सैल्मन, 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 फिर उसके बाद मिलेगी सार्डीन, सार्डीन फिश, फिर उसके साथ यहाँ पे हमें मिलती है एक टूना। ठीक है, टूना इज थुनस। अच्छा, सार्डीन का लिखना रह गया, सार्डीन इज सार्डिनेला। सैल्मन का सैल्मन ही होता है, बस डिफरेंस ये करता है कि उसमें जीनस कौन सा है। ठीक है, और इसके बाद हमें मिलती है एल, एंगुलिया स्पीशीज़। तो ये हो गई कुछ हमारी मराइन स्पीशीज़ और ये हो गई हमारी फ्रेश वाटर फिशेस, जिसी के साथ हमारी ब्रीडिंग होती है ख़त्म।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।